Hello guys, BA part second Sociology. Today our topic is brief history of human rights and classification of human rights. Okay, मानवाधिकार का संक्षिप्त इतिहास एवं वर्गीकरण। ओके, मानवाधिकारों की मानवाधिकारों की अवधारणा बहुत प्राचीन काल से दुनिया के विभिन्न धर्मों और संस्कृत व ग्रीक दर्शन से संबंधित रही है। ओके, भारत की अत्यधिक प्राचीन वैदिक संस्कृति में एक समताकारी समाज तथा संपूर्ण मानवता के विकास को विशेष महत्व दिया गया था। यूरोप में पुनर्जागरण के बाद एटीनथवीं सेंचुरी के आरंभ से ही मानवाधिकारों को एक विशेष श्रेणी के रूप में स्पष्ट करना आरंभ हो गया था। ओके, इस समय यह धारणा जोर पकड़ने लगी कि सभी स्त्रियों और पुरुषों को प्रकृति ने कुछ ऐसे अधिकार दिए हैं जिनका संरक्षण करना राज्य का आवश्यक दायित्व है। ओके, इनमें वे सभी अधिकार सम्मिलित हैं जिनका संबंध मानव के अस्तित्व और उसके गौरव से है। ओके, क्या होता है मानवाधिकार? क्या होता है? ऐसे सभी अधिकार जिनकी सहायता से सभी स्त्री पुरुष बिना किसी विभेद के समाज में एक सम्मानित जीवन व्यतीत करने के अवसर प्राप्त कर सके, उन्हीं को हम मानवाधिकार कहते हैं। Okay, so this is the brief history of human rights कि मानवाधिकारों की अवधारणा बहुत प्राचीन काल से दुनिया के विभिन्न धर्म और संस्कृत व ग्रीक दर्शन से संबंधित रही है। ओके, भारत की अत्यधिक प्राचीन वैदिक संस्कृति में एक समताकारी समाज तथा संपूर्ण मानवता के विकास को विशेष महत्व दिया गया था। यूरोप में पुनर्जागरण के बाद भी एटीनथवीं सेंचुरी के आरंभ से मानवाधिकारों को एक विशेष श्रेणी के रूप में स्पष्ट करना आरंभ हो गया था। इस समय यह धारणा जोर पकड़ने लगी कि सभी स्त्री पुरुषों को प्रकृति ने कुछ ऐसे अधिकार दिए हैं जिनका संरक्षण करना राज्य का आवश्यक दायित्व है। इनमें वे सभी अधिकार सम्मिलित हैं जिनका संबंध मानव के अस्तित्व और उसके गौरव से है।
ओके? मानवाधिकार की अवधारणा स्पष्ट रूप से तब सामने आई जब अमेरिका में फोर्थ जुलाई 1776 में अपनी स्वतंत्रता की घोषणा करते हुए यह स्पष्ट किया कि यह स्वतंत्रता सभी मनुष्य की समानता के अधिकार पर आधारित रहेगी। इस समय मानव के जीवन, मानवीय प्रसन्नता और स्वतंत्रता के संरक्षण को प्रमुख अधिकारों के रूप में स्वीकार किया गया। इस समय से लेकर अमेरिका तथा यूरोप के अनेक देशों, यूरोप के अनेक देशों में मानवीय आधार पर उन समुदायों को भी संरक्षण देने की मांग ज़ोर पकड़ने लगी, जिन्हें वहाँ अल्पसंख्यक के रूप में देखा जाता था। बर्लिन में सन 1878 में किए गए एक समझौते के अंतर्गत जब अल्पसंख्यकों को विशेष सुविधा देने का प्रावधान किया गया, तब अल्पसंख्यक के अधिकारियों, अल्पसंख्यक के अधिकारियों को भी मानवाधिकार के एक विशेष पक्ष के रूप में देखा जाने लगा। ओके? तो क्या बताया इसमें कि जब अमेरिका ने फोर्थ जुलाई 1776 में अपनी स्वतंत्रता की घोषणा करते हुए स्पष्ट किया कि स्वतंत्रता सभी मनुष्यों को समानता के अधिकार पर ही मतलब स्वतंत्रता सभी मनुष्यों की समानता के अधिकार पर ही आधारित रहेगी। इस समय मानव के जीवन, मानवीय प्रसन्नता और स्वतंत्रता के संरक्षण को प्रमुख अधिकारों के रूप में स्वीकार किया गया। इस समय से लेकर अमेरिका तथा यूरोप के अनेक देशों में मानवाधिकार का मुख्य संबंध मानव की स्वतंत्रता से रहा और इसी बीच फ्रांस की सरकार ने अपने विभिन्न कानूनों में ऐसे प्रावधान जोड़े जिससे रोज़गार, सामाजिक जन कल्याण, जन स्वास्थ्य, शिक्षा के क्षेत्र में सरकार द्वारा नागरिकों के अधिकारों का संरक्षण किया सके, किया जा सके। ओके? इसके बाद मैक्सिको 1917, सोवियत संघ 1918 तथा जर्मनी 1919 के संविधान में भी ऐसे अनेक सामाजिक अधिकारों को स्वीकार किया गया जो मानवाधिकार के अंतर्गत ही आते हैं। ओके? 19वीं शताब्दी के अंत में जब पहले मानवाधिकारों से संबंधित कुछ अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारित करने की चर्चा आरंभ होने लगी, इसी का परिणाम था यूरोप के औद्योगिक देशों में अनेक कानून बनाने शुरू हो गए। इस दिशा में 1906 में होने वाला बर्न अधिवेशन मतलब बर्न कन्वेंशन, वह पहला बहुउद्देशीय अधिवेशन था जिसमें महिला श्रमिकों को रात में काम पर लगाने के प्रतिबंध तथा श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा को बढ़ाने से संबंधित निर्णय लिए गए। सन 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा अनेक ऐसे अधिवेशन आयोजित किए गए, जिनके द्वारा श्रमिकों के विभिन्न अधिकारों को मान्यता देने के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानवाधिकारों को मानव मान्यता देने का प्रश्न उठाया गया। ओके। द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद परंपरागत विचारधारा का तेज़ी से विरोध बढ़ने लगा। राज्य को अपने नागरिकों से किसी भी तरह का व्यवहार करने की पूर्ण स्वतंत्रता है। 26 जून 1945 को मतलब 26 जून 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ के एक चार्टर पर हस्ताक्षर करके बहुत से देशों ने स्वीकार किया कि मानवाधिकारों को अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के अंतर्गत लाया जाए। इसके फलस्वरूप सन 1946 में ही मानवाधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र आयोग का गठन कर दिया गया। मानवाधिकार से जुड़े प्रश्नों पर गंभीरता से विचार करने के बाद इस आयोग ने लगभग दो वर्ष से ही मतलब दो वर्ष में ही मानवाधिकारों से संबंधित एक मसौदा तैयार किया, जिसे पेरिस में होने वाले संयुक्त राष्ट्र संघ बैठक में 10 दिसंबर 1948 को स्वीकार कर लिया गया। तभी से 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस ह्यूमन राइट्स डे के रूप में मनाया जाता है। ओके? जहाँ तक भारत का प्रश्न है, यहाँ के वियना के सन 1993 के मानवाधिकारों को द्वितीय विश्व अधिवेशन के बाद सरकार ने मानवाधिकारों को स्पष्ट रूप से परिभाषित करने तथा उनका संरक्षण करने के लिए मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 protection of human rights act 1993 पारित किया, जो संपूर्ण भारत में 28 सितंबर 1993 से लागू हो गया। इससे पहले भी मानवाधिकार से जुड़े विभिन्न मुद्दे जैसे धर्म, जाति, लिंग पर आधारित असमानताओं का उन्मूलन करने, श्रमिकों की दशाओं में सुधार करने, विकलांग लोगों को सामान्य जीवन व्यतीत करने के अवसर देने तथा नागरिकों को बिना किसी विभेद के शिक्षा, संपत्ति, रोज़गार के अवसर देने पर विशेष कानून निर्धारित किए गए। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के द्वारा पहले के इन सभी नियमों में, इन सभी कानूनों में आवश्यक संशोधन करके इन्हें और अधिक प्रभावपूर्ण बनाने का प्रयत्न किया गया। ओके, इस प्रकार विकलांग लोगों को एक सामान्य जीवन व्यतीत करने के अवसर देने तथा नागरिकों को बिना किसी विभेद की शिक्षा, संपत्ति, रोज़गार के अवसर देने के विशेष कानून पारित किए गए। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के द्वारा पहले के इन सभी कानूनों में आवश्यक संशोधन करके इन्हें और अधिक प्रभावपूर्ण बनाने का प्रयत्न किया गया। अब है मानवाधिकारों का वर्गीकरण, ओके।
ओके, नेक्स्ट है आपका मानवाधिकारों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ Human Rights. मानवाधिकारों को अंतर्राष्ट्रीय कानून वियना घोषणा पत्र इस बात पर बल देता रहा कि सभी मानवाधिकार सार्वभौमिक तथा एक दूसरे से संबंधित हैं। इनमें से किसी को भी दूसरे की तुलना में कम या अधिक महत्वपूर्ण नहीं कहा जा सकता। इसके बाद भी सभी मानवाधिकारों को कुछ प्रमुख भागों में विभाजित करके स्पष्ट किया जा सकता है। Okay, classic and social rights, classic and sociology, classic and social rights, संस्थापित तथा सामाजिक अधिकार। सेकंड है आपका फंडामेंटल एंड बेसिक राइट्स, मौलिक तथा आधारभूत अधिकार। एंड नेक्स्ट है आपका civil, political, economic and cultural rights, नागरिक, राजनीतिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक अधिकार। Okay, first, second and third generation rights, पहली, दूसरी तथा तीसरी पीढ़ी के अधिकार। संस्थापित तथा सामाजिक अधिकार। ओके, संस्थापित मानवाधिकार वह हैं, मानवाधिकार वह हैं जिनके लिए राज्य के कम से कम हस्तक्षेप की जरूरत होती है। दूसरी ओर सामाजिक अधिकारों का संबंध उन सुविधाओं से है जो राज्य के हस्तक्षेप से ही समाज के विभिन्न वर्गों को प्राप्त हो सकते हैं। ओके, एंड नेक्स्ट है नागरिक, राजनीतिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक अधिकार, civil, political, economic and cultural rights. Okay, नागरिक अधिकार, सिविल राइट्स, नागरिक अधिकार वे हैं जिनका संबंध व्यक्तियों के जीवन, स्वतंत्रता और सुरक्षा से होता है। उदाहरण के लिए हिंसा, उत्पीड़न के रूप में अमानवीय व्यवहार, मनमाने रूप से ही की जाने वाली गिरफ्तारी, देश निकाला, गुलामी अथवा पराधीनता से संबंधित दशाएं, किसी की निजता और संपत्ति के स्वामित्व से संबंधित अधिकार में हस्तक्षेप, किसी आंदोलन की स्वतंत्रता पर रोक, विचारों की स्वतंत्रता अथवा विशेष धर्म की चेतना से किसी को विलग करना आदि ऐसी दशाएं हैं जिनका संबंध सभी समुदाय वर्गों से समानता का व्यवहार करने तथा उन्हें कानून के द्वारा जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में संरक्षण प्रदान करने से है। ओके, अब नेक्स्ट है आपका मौलिक और आधारभूत सुविधा अधिकार। अनेक लेखकों ने मानवीय अधिकारों को मौलिक तथा आधारभूत जैसे दो भागों में बांटा है। मौलिक अधिकार वे हैं जिनका संबंध जीवित रहने, जीवन के समुचित विकास से है। इन्हें हम अनिवार्य अधिकार भी कहते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट है आधारभूत अधिकार वे हैं जिनके बिना कोई भी व्यक्ति एक सम्मानित जीवन नहीं बिता सकता। उदाहरण के लिए जीवन की सुरक्षा के न्यूनतम स्तर की गारंटी, दासता तथा पराधीनता के विरुद्ध संरक्षण, उत्पीड़न से रक्षा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता को गैरकानूनी ढंग से समाप्त करने से रक्षा, विभेदों की समाप्ति, अपने धार्मिक विश्वासों में आस्था, समुचित पोषाहार, मानसिक सुरक्षा की गारंटी आदि कुछ विशेष आधारभूत अधिकार हैं। ओके, और नेक्स्ट है आपका first, second and third generation right, पहली, दूसरी, तीसरी पीढ़ी के अधिकार। मानवाधिकारों का वर्गीकरण सबसे पहले पहले केरल बसाक ने प्रस्तुत किया। इसका उद्देश्य स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आधार पर विभिन्न पीढ़ियों के उन अधिकारों का संरक्षण करना है जो मानवता के विकास के लिए सहायक हैं। Okay, thank you for watching this YouTube channel.